Hello students, स्वागत है आप सभी का हमारी YouTube चैनल Apex English Classes में आज हम लोग हमारे पार्ट पुस्तक का जो 12 चैप्टर है तीरिच उसके objective question को देखेंगे जो की हमारे exam की दृष्टी से काफी महतपूर्ण है तो चलिए सुरू करते है My 12 चैप्टर का नाम है तीरिच इसका first question है तीरिच के लेखक कौन है तीरिच को किस ने लिखा है First option है again Second option है number C Third option है उदय प्रकास और fourth option है ओम प्रकास बालमिकी तो तीरिच के जो रचनाकार है उनका क्या नाम है उदय प्रकास इसका right answer हो जाएगा go अब हम लोग second number question को देखे उदय प्रकास का जन्म कब हुआ था ठीक है उदय प्रकास का जन्म कब हुआ था First option है एक जन्मड़ी 1952 Second option है चार जन्मड़ी 1950 Third option है एक फर्वरी 1952 और fourth option है दो जन्मड़ी 1952 ठीक है तो उदय प्रकास का जो जन्म हुआ था वो इस्वी था एक जन्बडी 1952 इसका राइट आंसर हो जाएगा अब हम लोग अगले कोश्चन को देखे थर्ड नंबर कोश्चन है हमारा उद्य प्रकास का जन्म अस्थान कहां है ठीक है उन्होंने कहां पे जन्म लिया फर्स्ट उप्शन अनूपुपूर मध्य प्रदेश सेकेंड उप्शन है कांगडा हिमाचर प्रदेश थर्ड उप्शन है जैपूर राजस्थान और फोर्थ उप्शन हमारा है वारांसी उत्तर प्रदेश ठीक है तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा अनुपुपुर मधिप्रदिस अनुपुर मधिप्रदिस का एक जीला है और मधिप्रदिस राजी है ठीक है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फूर्ड नंबर कुश्चन है उदे प्रकास की पिता का क्या नाम था ठीक है उदे प्रकास की पिता कौन थे 1st option है प्रेम कुमार सी, 2nd option है मोहन कुमार सी, 3rd option है आसीस सी, OF 4th option क्या है अमारा अमन सी, तो उनकी पिताजी का नाम था प्रेम कुमार सी फाइब नंबर कुश्चन है, उदे प्रकास ने, M.A. किस विश्विध्याले से किया, ठीक है, M.A. किस विश्विध्याले से किया, फर्स्ट ऑप्सन, जूधपुर विश्विध्याले, सेकेंड ऑप्सन है, स्रीनगर विश्विध्याले, थर्ड ऑप्सन है हमारा, सागर वि 6 कोषटन को देखे सिक्ष नमबर कोषटन को उध्य प्रकास्जी किस पत्रिका के संपादन बिभाग में काम किया, तो फर्स्ट ओप्चन है जन्योग, सकेंड ओप्चन है बिद्यार्थी, फर्फ ओप्चन है दिनमान और फोर्फ ओप्चन है इनमें से कोई नहीं ठीक है तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा दिनमान दिनमान जो पत्रिका थी उसके संपादन भीवाग में इन्हों ने काम किया था किस ने उध्य प्रकास ने सेवन नंबर कुश्चन है उध्य प्रकास जी किस पत्रिका की सहाईक संपादक थे ठीक है सहाईक संपादक बोल रहा है तो यहां पर देखेंगे फर्स्ट आप्षन संडे मेल जो नई दिल्ली की थी नई दिल्ली में जो छपती थी सेकेंड आप्षन है इसका आलूचना थर् 4th option है इन में सभी ठीक है तो यह जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा संडे मेल जो नई दिल्ली में प्रकासित होती थी संडे मेल इस दा राइट आंसर को इसका सही उत्तर होगा 8th number question है हमारा उदय प्रकास जी किस अंगहरेजी पत्रिका का संपाधन किया करते थे फार्स्ट ऑप्शन है संडे मेल second option है eminence third option है दिनमान और fourth option है इन में से कुई नहीं ठीक है तो इसका जो right answer हो जाएगा वो क्या होगा eminence eminence उनके अंग्रेजी पत्रीका थी ठीक है कैसी पत्रीका थी अंग्रेजी पत्रीका यह याद रखेगा और Sunday में जो पत्रीका थी उसके वो क्या थे सहाएक संपादक थे क्या थे सहाएक संपादक थे तो अब हम लोग तो इसका right answer हो जाएगा अब हम लोग अगली question को देखें 9 number question हमारा उदेप्रेकास की रचना इन में से कौन नहीं है ठीक है first option है दर्याई घोरा second option है अंतमे प्रार्थना third option है जूठन और fourth option है अरेबा पडेबा ठीक है तो इसका जो right answer हो जाएगा वो क्या होगा जूठन यह किसकी रचना है ओम प्रकास बालमिकी की आत्म कथा है जूठन ओम प्रकास बालमिकी जूठन क्या है ओम प्रकास बालमिकी की आत्म कथा है तो इसका जो right answer हो जाएगा वो जूठन होगा क्योंकि इसके रचीता जो है उद्याई प्रकास नहीं है ठीक है अब हम लोग अगले कुश्चन को देखे अरेबा पडेबा ठीक है उद्याई प्रकास की क्रिती है अरेबा पडेबा उद्याई प्रकास की किस बिधा की क्रिती है क्या है ठीक है अरेबा पडेबा क्या है first option है कभिता second option है निवन्द third option है कहानी और fourth option है ब्यंगे ठीक है तो अरेबा पडेबा जो है उनका एक कहानी है, इसका right answer हो जाएगा, go, 11 number question है हमारा, अबूतर कबूतर, ठीक है, अबूतर कबूतर क्या है, वो क्या था, अडिबा पडिबा, अडिबा पडिबा क्या है, कहानी है, कोशन पूश चुका है, वीहार बोड ने, अडिबा पडिबा क्या है, कहानी है, और अबूतर कबूतर क्या है, तो देखेंगे हापे हम, first option है, कबिता संग्रा, second option है, निवन संग्रा, third option हमारा क्या है, कहानी संग्रा, और fourth option है, इन में से कोई नहीं, तो इसका right answer हो जाएगा वो क्या होगा कभीता संग्रा कभीता संग्रा इसका राइट आंसर हो जाएगा अभुतर कभुतर कभीता संग्रा है अगर आपको इसका PDF चाहिए तो आप हमारे application Apex English Classes टिख है Apex English Classes इसे प्राप्त कर सकते हैं साथ ही अगर आपने इससे पीछे के chapters के वीडियो नहीं देखे हैं अब जेक्टिव कुश्चन के तो आप वह भी जाकर के हमारे playlist से उसे प्राप्त कर सकते हैं ठीक है साथ में subjective भी उसमें मिलेगा आप लोग को playlist में जाकर के आप लोग इसे प्राप्त कर सकते हैं योटूब पे तो अब हम लोग अगले question को देखें इन में से कौन उद्य प्रकास का कभिता संग्रह नहीं है फर्स्ट option है सुनो कारीगर सकेंड option है अबुतर कभूतर थऊर्डवसन हुमारा रात में harmoonium और फूर्थ option है फिली obs podr लडकी ठीक है तो यह जो पीली छंचरी वाली लड़की यह क्या है उनका कहानी है entonces का ओर यह तो नहीं क्या है कभिता संग्रह तो इसका जो right answer हो जाया क्या होगा पीली छतरी वाली रड़की क्योंकि ये क्या है कहानी संग रहे उद्धे प्रकास का तो इसका राइट आंसर हो जाएगा घो थर्टी नमबर कुशन उद्धे प्रकास पाठकू की समक्ष अपनी लीखन के कारण कब उदित हुए कब चर्चा में आए ठीक है कब प्रकास में आए वो तो देखेंगे फर्स्ट आप्सन हमारा 1960 की आसपास सेकेंड आप्सन है 1970 की आसपास थर्ड आप्सन है 1980 की आसपास और हमारा फोर्थ आप्सन क्या है 1990 की आसपास ठीक है तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा 1980 के आसपस ये इसका सही आंसर होगा 14 नमबर कुश्चन है तीरिच किस प्रकार की रचना है? फर्स्ट ओप्शन है आधूनिक तरास्ती सकेंड ओप्शन है जानबर के बिलुप्त होने की थर्ड ओप्शन है आधूनिक कॉमेडी और फर्फ ओप्शन है सुखार की ठीक है तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? आधूनिक तरास्ती तीरिच किस प्रकार की रचना है? आधूनिक तरास्ती है 15 नमबर कुश्चन है तीरिच को कैसी कहानी माना जाता है? फर्स्ट ओप्शन है जदू य य थार्थ शकेंड ओप्शन है अमारा प्राचीन कोमेडी थर्ड ओप्शन है आधर्ष वाधी कहानी और फूर्थ ओप्शन क्या है? इनमे कोई नहीं तो जदू य य थार्थ माना जाता है तीरिच को तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा का जादो या धर्थ अब हम लोग 60 नंबर कोशन को देखते हैं तीरिच क्या है तीरिच इस कहानी का जो सीर्षक दिया गया है तीरिच ये क्या है तो देखेंगे हम फर्स्ट ऑप्षन भायानक तथा विसैला जन्तू सेकेंड ऑप्षन है पक्षी, थर्ड ऑप्षन है घनाबन और फोर्थ ऑप्षन है इमारा इनमें से कोई नहीं ठीक है तो तीरिच जो है एक भायानक तथा विसैला जन्तू है छिपकिली टाइप का ठीक है लिजर्ड एक प्रकार का लिजर्ड है ये छिपकिली के ही जाती का होता है तो इसका जो फर्स्ट ऑप्षन होगा वो सही होगा तीरिच एक भायानक तथा विसैला जन्तू है 52 verse, 2nd option valaine지 60 verse, 3rd option 65 verse, 4th option 65 verse तो इसMominda जो राइट आंसर हो जाएगा वह क्या होगा? पचपन परस पिदाजी की आये इसमें 55 verse है और इस कहानी के जो मुख्य पात्र है वो भी पिदाजी है पिदाजी को ही लेकर कहानी चल रही है कि किस प्रकार पिता जी को तीरिच ने काटा था और किस प्रकार उनकी मिर्ती हुई ठीक है शुरू से लिकर के अंत तक इसमें पिता जी की ही चर्चा की गई है देखेंगे ये question भी आ गया हमारा तीरिच कहानी में मुख्य पात्र है Our question is Nineteen number question है लिकर की अनुसार ठीक है लिकर के अनुसार निलकंठ चिरिया को किस दिन देखना सुभ माना जाता है लिखक का एक मत है कि इस दिन निलकंठ का जो दर्सन होता है वो सुभ होता है ठीक है जरूर देखना चाहिए तो फर्स्ट ओप्सन है दीपावली सेकेंड ओप्सन है दसारा थर्ड ओप्सन है छट वर्व और फूर्थ ओप्सन क्या है हमारा नाग पंचमी तो लिखक के अनुसार दसहरा के दिन निलकंठ जो एक पक्षी है उसको देखना सुभ माना चाहता है सुभ होता है हमें उस दिन निलकंठ को देखना चाहिए निलकंठ क्या एक पक्षी है 20 नमबर कोश्चन है, डॉक्टर ने लेखक को 100 रुपे के कितने नोट दिये थे? 1st option है 2, 2nd option है 3, 3rd option है 4, और 4th option क्या है हमारा? 5 ठीक है, तो इसका जो right answer हो जाएगा, वो क्या होगा? 3 डॉक्टर ने लेखक को 100 रुपे के 3 नोट दिये थे 21 नमबर कोश्चन लेखक को यह किसने बताया, तिरिच में काले नाग से 100 गुना जहर होता है, ठीक है? तिरिच में क्या होता है? काला नाग जो होता है, उसे 100 गुना जादा जहर होता है, यह लेखक को किसने बताया था? तो फर्स्ट उप्सन है थानू, सेकेंड उप्सन है मारा पिताजी, थर्ड उप्सन है डॉक्टर, क्या डॉक्टर के द्वारा बताया गया था और फोर्थ उप्सन है राम ओतार, ठीक है तो थानू जो क्या था लेखक का दोस्त था, थानू का संबंध लेखक से किस प्रकार क है तो लेखक का दोस्त है थानू तो थानू के त्वारा बताया गया था लेखक को कि काल तीर्श में जो होता है काले नाख से क्या होता है सोगुना जादा अधिक बिश होता है जहर होता है तीक है और हम कि वैंटी नंबर Koshy अ कि लेखक के दूश्ड़ों अपने के सबसे किस चीज से लिखक को ज़्यादा डर लगता है तो first option है हाथी और तिरिच, second option है कुत्ता और बिल्ली, third option है तिरिच तथा सेन, और fourth option है साप तथा चमगादर, ठीक है, तो लिखक को जो डर लगता था सपने में हाथी और तिरिच से, उसे वो खड़ा आप सपना मानते थे, हा काफी बहलता था सपने में, इसका राइट आंसर हो जाएगा को, 23 नमबर कोश्याद, कुए में डालने वाली लाल दवा का क्या नाम था, इसमें आया हुआ है, एक दवा का नाम आया हुआ है, जो कुए में डाली जाती, और किस कलरकी है वो लाल कलरकी, आप से पूछा जा स साइट, ठीक है, यह सब कैमिकल नेम सब है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, वो क्या होगा, पोटैसियम परमेंगनेंट, इसका जो कलर है, वो कौन सा है, लाल, तो आप से पूछा जा सकता है, कि पोटैसियम परमेंट का कलर किस कलर का होता है, तो यह देखेंगे, रेड है ठीक है और कुए में डालने वाली दवा का नाम potassium permanent इसका right answer हो जाएगा ख लिखक के गाउं से लगभख कितनी दूर सरक से सहर के लिए बसे गुजरती थी ठीक है कितनी दूर जाने पर लिखक के गाउं से बसे मिलती थी इस question का ये तात पड़ है तो first option हमारा है 3 km second option है 2 km, third option है 5 km और fourth option है 4 km तो लेखक के घड़ से 2 km चलने के बाद बसे मिलती थी ठीक है जो सहर के लिए जाती थी 25 number question है पंडित राम ओतार ठीक है किनका नाम दिया गया है पंडित राम ओतार क्या थे first option जोईतिसी, second option है सिक्षक, third option है राजनीता और fourth option है जोईतिशी और वैदे ठीक है आपको exam में जो objective question दिये जाते है उसमें ये लिखा राता है कि जो सबसे सटिक जो answer है उसका answer देना है ठीक है वो answer आपको choose करना है तो देखेंगे हाए यहाँ पर जोईतिसी, ये भी सही है ठीक है लेकिन वो क्या थे, जोईतिसी और वैदे अगर option में आपको जोईतिसी और वैदे दूनों दे दे तो ये सही होगा लेकिन अगर आपको यहाँ पर कोई पुजारी दे दे या कोई अन्य option दे दे तो यहाँ पे जिसका right answer हो जाएगा वो क्या होगा? जोदसी वो जोदसी भी थे और वैद्य भी थे इसका right answer हो जाएगा क्या? घव तो आपको option की हिसाब से चूच करना है 26 number question है तिरिच कहानी में पिता जी का नाम क्या है? तिरिच कहानी जो है उसमें पिता जी का क्या नाम दिया गया है फर्स्ट option है राम निहाल प्रसाद सगेंड option है राम प्रवीस प्रसाद, थर्ड option है राम स्वारत प्रसाद और फोर्थ option है क्या रमेश्वर प्रसाद तो लेखक के पिदाजी का क्या नाम था? राम स्वारत प्रशाद था, ठीक है? गौईस का सही, उत्तर होगा अगले कोशन को देखते हैं 27 नमर कोशन लेखक तीरिच की राख को जलाने जंगल में किस के साथ गय थे? ठीक है, किस के साथ गय थे? फस्ट ऑप्शन थानू सेकेंड ऑप्शन मोनू तर्ड ऑप्शन सोनू और फौर्थ ऑप्शन क्या है? राहूल तो थानू के साथ गय थे, जो की लेखक को था? दोस्त था पूचा भी गया है, कि थानू कौन था? तो लेखक का दोस्त है आगे हम देखेंगे उस question को, या आहे गया, देखेंगे यहाँ पर थानू कौन था, ठीक है, फर्स्ट option है लिखक का भाई, सेकेंड उप्षन है लिखक का परूसी, थर्ड उप्षन है लिखक का दोस्त, और फोर्थ उप्षन क्या है, इनमें सी कोई नहीं, तो थानू का संब इस टेट बैंक के कैसियर का क्या नाम था, ठीक है, इस्टेट बैंक के कैसियर का क्या नाम था, देखेंगे यहाँ फर्स्ट उप्षन है अगनी होतरी, सेकेंड उप्षन है राम उतार, थर्ड उप्षन है सूमननात, और फोर्थ उप्षन हमारा क्या है, सूभितनात, तो इस्टेट बैंक के जो कैसियर थे उनका नाम था अगनी होतरी इसका सही उत्तर होगा 30 नमर कोश्चन है लेखक के पिताजी ट्रेक्टर से कहां उत्रे थे ठीक है उस अस्थान का क्या नाम था ठीक है फरस्ट औप्षन अफिस के पास सकेंड औप्षन है vatakic के पास थर्ड ऑप्षन है बिद्याले के पास और फोर्थ उप्षन क्या है डहावे के पास तो इसका जो right answer हो जाएगा वो क्या होगा? मिनरवा टागिज के पास लिखक के पिताजी किस चीश से उतर थे? ट्रैक्टर से. Question आपसे आ सकता है कि लिखक के पिताजी मिनरवा टाकिज के पास किस बाहन से उतर थे? तो कौन सा था? ट्रैक्टर. ठीक है, तो इसका सही उत्तर होगा, ख, तो आज हम लोग इस chapter के important objective 30 questions को देखें, ठीक है, 30 questions को, जो कि आपके exam से काफी important है, काफी exam के दृष्टी से काफी important है, तो इसके साथ ही अगर आपको, आपने ये पीछे का वीडियो नहीं देखा है, तो आप हमारे channel Apex English Classes, ठीक है, YouTube पे आप Apex English Classes सर्च कीजिएगा, साथ में प्लेइलिस्ट में जाकर के आप इससे पीछे के जितने भी chapter है, उस सारे के BVI important objective question को देख सकते हैं, ठीक है, जो कि आपके लिए काफी लाफ कर है, साथ में आप Apex English Classes के application को भी डाउनलोड कीजिए इंस्टॉल करके आप वहाँ पे free test भी रे सकते हैं, साथ ही ये सारी PDF ये आप वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, तो चलिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, आपको ये वीडियो कैसा लगा, हमें अपने comment के माधियम से जरूर बताइएगा, साथ में इसे like तो था, share भी कीज है भी कीजियो बताइगा